मैं है स्लाम अदिन खार और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा सिर्फ आटा पर एक भयानक सड़क हाथसा हुआ है का टीवा सवार एक ट्रक की चपेट में आ गया इस हाथसे में खड़ी मसीन अमन कॉंपलेक्स के रहने वाले पती पत्ने की दर्दनाग मौत हो गई मिरितक का नाम मौमद उजेफा कास्मी 40 वर्षी है और उनकी पत्नी सवा उजेफा खान 35 वर्षी है उनके तीन बच्चे भी हैं जो अब नानी के पास हैं आज सुबह मौमद उजेफा कास्मी और उनकी पत्नी सवा खान घर के कुछ जरूरत के सामान खरीदने के लिए डू पत्नी का एक्टीवा से संतुलन बिगडा और गिर गए पीछे से आ रहे ट्रक की चपेट में आ गए और सबा उजेफा खान की घटनास्थल पर ही मौत हो गई महमद उजेफा ट्रक के साथ काफी दूर तक घिसरते हुए चले गए घटनास्थल पर मौजूद लोगों ने महमद उजेफा को ततकाल कालसेखर अस्पताल पहुचाया जहां कुछ समय उपचार चलने के बाद आखिरकार उजेफा की भी मौत हो गई एक साथ पती पत्नी की मौत के बाद अब उनके तीनों बच्चों पर गमों का पहार तूट गया है। बताया जा रहा है कि ये बच्चे अपने नानी के पास हैं वाई जेक्षन से लेकर कल्यान फाटा तक इसी तरह के खतरनाक गड़े आपको मिलेगें जिनके वजह से एक पती पत्नी की मौत हो गई और तीन बच्चों की से माबाब का साया उठ गया। आए दिन इन गड़ों से हो रहे हाथ सो से लोगों की जान जा रही है मगर सासन पर सासन इन गड़ों को भरने के बजाए चैन की नीत सो रहा है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते लाइक करें